नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel UP ganit में और मैं संजीव कुमार। मैं इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं prashnavali 1.1 kaksha 10 ganit का दूसरा सवाल। दूसरा सवाल मेरे पास दिया है और पूर्णांकों के निम्नलिखित युग्मों के एचसीएफ और एलसीएम ज्ञात कीजिए तथा इसकी जांच कीजिए कि दोनों संख्याओं का गुणनफल बराबर एचसीएफ गुणे एलसीएम है। मेरे पास सवाल दिया है, पहले तो इनका हमें क्या निकालना है, एचसीएफ निकालना है और एलसीएम निकालना है। इसके बाद हमें उत्तर की जांच करके बताना है यदि हम इन दोनों संख्याओं की गुणा कर दें वो एलसीएम और एचसीएफ के गुणनफल के बराबर होगा। तो सबसे पहले मेरे पास सवाल दिया है 26, तो हम क्या करेंगे, इस 26 के निकालेंगे अभाज्य गुणनखंड बच्चों। तो ये मेरे पास 26 है, 26 के हम करेंगे अभाज्य गुणनखंड। ये हमारे संख्या कटने वाली है दो से, दो से काटेंगे तो बच्चों कितना आएगा, दो एक कम दो, दो तीन छः, ये हमारा तेरह हो जाएगा। और तेरह एक रूढ़ संख्या होती है जो हमारी खुद तेरह से ही कटने वाली है, ठीक है। इसी तरीके से मैं इक्यानवे से काट लूंगा, इक्यानवे के इसी तरीके से लिखेंगे इक्यानवे, इसके हम क्या करेंगे बच्चों, अभाज्य गुणनखंड। ये हमारा सात से कटने वाला है, तेसती इक्यानवे, ये हमारा तेरह से कट जाएगा और तेरह इक्कम तेरह। अभाज्य गुणनखंड निकालने के बाद मैंने 26 के अभाज्य गुणनखंड जब निकाले तो कितने बच्चों आए, दो गुणे तेरह, ठीक है बच्चों। इसके बाद इक्यानवे के जो हमने अभाज्य गुणनखंड निकाले तो वो आ जाएंगे हमारे सात गुणे तेरह। सबसे पहले हमें निकालना है एचसीएफ, एचसीएफ निकालना है। तो एचसीएफ कैसे निकालेंगे, हमारे पास 26 के गुणनखंड दो गुणे तेरह आए और इक्यानवे के ते-, तेरह, सात गुणे तेरह आ जाएंगे, ठीक है। हमें क्या करना है, एचसीएफ में क्या करना है, मेरे इन दोनों में ऐसी संख्या हमें ढूंढनी है जो दोनों में उभयनिष्ठ हो, अर्थात कॉमन हो। मतलब यहाँ ए तेरह दिया है, दूसरे में भी तेरह है, तो ये हमारा कॉमन हो जाएगा, इसको लिख लेंगे। इसके बाद कोई ऐसी संख्या है जो ऊपर भी मिले और नीचे भी, ऐसी कोई भी संख्या नहीं बची है, इसलिए जो हमारा एचसीएफ आ जाएगा बच्चों कितना हो जाएगा, हमारा तेरह हो जाएगा, ठीक है। हम निकालना है वो है एलसीएम। क्या निकालना बच्चों, एलसीएम निकालना। तो एलसीएम निकालने के लिए सबसे पहले क्या करते हैं, जो हमारा एचसीएफ आता है उसको हमें लिख लेना। एचसीएफ कितना आया था बच्चों, तेरह, और ये हमारा कॉमन लिख लेंगे। कॉमन लिखने के बाद जो भी बाकी संख्या बची है उन सारी संख्याओं को हमें लिख लेना है। हमारे पास दो बचा था, इस दो को भी लिख लेंगे, और क्या बचा था सात, इस सात को भी लिख देंगे, और इन तीनों की आपस में क्या कर देना है, मल्टीप्लाई कर देना बच्चों। क्या कर देना है, मल्टीप्लाई, गुणा कर देंगे। तो दो सते चौदह और चौदह की हम तेरह से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, तेरह और चौदह की जब आपस में गुणा करेंगे बच्चों एक सौ बयासी। तो जो हमारा एलसीएम आ जाएगा वो हमारा आ जाएगा एक सौ बयासी बच्चों। कितना आ गया, एचसीएफ हो जाएगा, एलसीएम हो जाएगा एक सौ बयासी। हमें क्या करना है, उत्तर की जांच करना है। इसकी हमें जांच करना है कि भैया दो संख्याओं का जो गुणनफल है वो एचसीएफ और एलसीएम के बराबर है। तो उत्तर की जांच कैसे करते हैं बच्चों, देखिए उत्तर की जांच, उत्तर की जांच करने के लिए हम क्या करेंगे, पहली संख्या को पी एक्स मानेंगे और जो दूसरी संख्या बच्चों इसको हम क्या कहते हैं, इसे कहते हैं क्यू एक्स। क्या कहते हैं बच्चों, क्यू एक्स कहते हैं। तो इसको हम क्यू एक्स मानेंगे, बराबर होता क्या है, एच सी एफ गुणे एल सी एम। तो हमारे पहले संख्या बच्चों कितनी है, पहली संख्या हमारी 26 थी, इसको हम 26 को लिखेंगे, गुणा लगाएंगे। और दूसरी संख्या हमारी इक्यानवे है, तो हम क्या करेंगे, इक्यानवे को यहाँ लिख लेंगे, बराबर लगा देंगे। और एच सी एफ बच्चों कितना आया था, अभी मैंने एच सी एफ जो निकाला था वो आया था तेरह, तेरह कर देंगे, गुणे एल सी एम कितना आया था बच्चों एक सौ बयासी, यहाँ लिख देंगे एक सौ बयासी। अब छब्बीस और इक्यानवे की हम मल्टीप्लाई करेंगे और इसी तरीके से तेरह एक सौ बयासी की मल्टीप्लाई करेंगे। अगर इन दोनों की मल्टीप्लाई एक गुणा आपस में बराबर आ जाएगी, इसका मतलब हमारा आंसर सही है। ठीक है, तो भैया छब्बीस और तेरह की मल्टीप्लाई जब करेंगे तो कितना आएगा बच्चों, हमारा आ जाएगा तेईस सौ छाछठ। कितना आ जाएगा, तेईस सौ छाछठ। आप करके देख लेना। इसी तरीके से तेरह एक सौ बयासी की भी गुणा की तो हमारा तेईस छाछठ आ गया। इसका मतलब जो एच आर एच एस और ई एल एच एस ये हमारा क्या हो गया, बराबर हो गया। इसका मतलब जो हमारा आंसर है ये बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको तो पसंद ही आता होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को तो लाइक करना, साथ में आप मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। इसी तरीके से दूसरे सवाल को हम लगाएंगे। ठीक है, तो दूसरे सवाल के लिए लगाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले क्या करते हैं, इसको हम मिटा देंगे। क्या बच्चों करेंगे, इससे तो हम मिटा लेंगे। ठीक है, तो हम इसे मिटा देते हैं बच्चों, मिटालते हैं ना, मिटा दें, मिटा दीजिए।